बाजपुर से सैकड़ों की संख्या में महिलाएं दिल्ली के गाजीपुर बॉर्डर के लिए निःशुल्क बसों से रवाना हुई। गाजीपुर में महिलाएं कृषि कानूनों के विरोध में चल रहे आंदोलन को समर्थन देंगी। आपको बता दें कि कृषि कानून के विरोध में किसानों का दिल्ली में लगातार धरना प्रदर्शन जारी है। किसानों द्वारा सरकार से कृषि कानून को वापस लिए जाने की मांग लगातार की जा रही है। किसानों की मांग पूरी न होने पर किसानों का गुस्सा लगातार बढ़ता जा रहा है। किसानों ने अपने आंदोलन को उग्र रूप देने की किसानों के आने और जाने के लिए निःशुल्क बस सेवा का भी संचालन कर रखा है।
अठारह तारीख महिला दिवस भी है और इसीलिए सारी महिलाएं एकजुट होकर किसान के समर्थन में उनके उनके जोश को और आगे मजबूती से खड़े रहने के लिए सभी महिलाएं अपना बढ़ चढ़ के सहयोग दे रही हैं। और बस हमारी सरकार से गुजारिश है कि अभी भी आप नहीं जागे तो शर्म की बात है हमारी सरकार के लिए। हम सरकार से कहना चाहते हैं कि जल्द से जल्द ये जो तीन काले कानून कृषि उसके लिए बनाए गए हैं उनको जल्द से जल्द रद्द कर दिया जाए, क्योंकि जो इतने दिनों से इतनी ठंड में हमारे किसान भाई सब वहाँ पे अपने बॉर्डर बॉर्डर पे बैठे हैं अपने घर छोड़ के, उनकी घर वापसी हो सके, वो कुशल मंगल जो है वो अपने घर वापसी कर सके, अपने घर पहुँच सके अपने परिवार के साथ। बिल्कुल पता नहीं क्यों ये सरकार क्यों अड़ियल रवैया दिखा रही है, जबकि किस आ, सरकार कहती है कि ये किस आ, ये जो कानून बने हैं वो किसानों के हित में है, और हमें लगता है कि ये किसानों के कहीं पे भी हित में, ये किसानों के हित में क्या, ये पूरे जन के हित में नहीं है।
तो बता दें कि आंदोलन को उग्र रूप देने की महिलाओं ने भी अब कमान संभाल ली है। किसान आंदोलन के समर्थन में महिलाएं भी अब शामिल हो गई हैं। लगातार महिलाओं की तरफ से भी यही मांग की जा रही है कि तीनों कृषि कानूनों को वापस ले लिया जाए। आखिरकार सरकार क्यों अड़ी हुई है, ये महिलाओं का कहना है। तो देखा जाए तो किसान आंदोलन के समर्थन में अब महिलाएं भी खड़ी हो गई हैं। आंदोलन को उग्र रूप देने के लिए निःशुल्क बस सेवा भी कर दी गई है। आपको बता दें कि गाजीपुर बॉर्डर पर अब महिलाओं का प्रदर्शन भी देखने को मिलेगा। महिलाएं भी अब इसके समर्थन में आ गई हैं।